फ्रेंड्स, आज जो मेरा chicks है वो तीन दिन का हो चुका है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि जो मैंने इनके नीचे अखबार डाली थी वो अब उठा दी है। तो फ्रेंड्स, तीसरे दिन हमें कौन सी मेडिसिन का यूज़ करना होता है अपने chicks के लिए, वही हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं। तो यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो फ्रेंड्स, तीसरे दिन आपको अपने chicks chicks को कोई अच्छा सा antibiotic देना होता है। तो फ्रेंड्स, antibiotic देने का जो मेन कारण यही होता है कि आपको अपने chicks के जो chicks के इम्यून सिस्टम को इतना स्ट्रॉन्ग कर देना होता है अभी से ही कि कल को यदि उनमें कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन आए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन फ्रेंड्स जो मेनली आती है chicks या ब्रायलर में वो सी आर डी ही होती है, कि यदि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन उनमें कल को आए तो वो उन उस बैक्टीरियल इन्फेक्शन को सहन कर पाए। तो इसके लिए ही हम antibiotic का यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख रहे हैं जो मैं इस बार यूज़ कर रहा हूँ वो फ्रेंड्स टाइलोसिन पाउडर है। तो टाइलोसिन पाउडर की कितनी मात्रा यूज़ करनी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, टाइलोसिन पाउडर आप एक हज़ार chicks को, जितना आपका chicks एक दिन में पानी पीता है, उनके जो पानी में आप इस पाउडर को दस ग्राम मिलाकर उनको दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे जो है आपके बर्ड में जो है जो सी आर डी है, जहाँ कोई बैक्टीरिया इन्फेक्शन है, वो आने का ख़तरा बहुत कम हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा जो आप antibiotic यूज़ कर सकते हैं, जहाँ मैं करता हूँ अपने शेड में, वो है एनरोसिन है, आप उसका यूज़ कर सकते हैं, एंडोक्स है, वेंडोक्स है, वेनफ्लोक्स या ट्रोक्स, जो भी आपको आसानी से मिल रहा है, जहाँ इससे कोई अच्छा प्रोडक्ट है वो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके साथ साथ जो आप देख रहे हैं कि जो मैंने आप अखबार देख रहे होंगे कि मैंने इनके नीचे डाली हुई है एक दो पीस, तो उसका डालने का मेरा कारण यही है कि मैं इनकी बीट वगैरह चेक करता रहता हूँ कि ये कैसी बीट कर रहे हैं, क्योंकि आपको इसका भी ध्यान रखना होता है। तो फ्रेंड्स, इसके साथ ही यदि कोई आपको मेरी बात अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलें। और अब हमें आप instagram और ब्लॉगर पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो इस वीडियो को और ना बढ़ाते हुए यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।